हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा tulipsalwar के बारे में, tulipsalwar की कटिंग कैसे होती है और कैसे tulipsalwar की Stitching होती है। तो दोस्तों, टाइम को वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो, सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो, ये मेरे पास जो कपड़ा है, ये कपड़ा है ढाई मीटर और tulipsalwar के लिए ढाई मीटर कपड़ा सफिशिएंट रहता है। अगर किसी की लंबाई ज़्यादा हो, मान लो किसी की लंबाई बयालीस से या चालीस तैंतालीस इंच हो, तो ढाई मीटर में tulipsalwar आराम से बन जाती है। लेकिन ये जिस कस्टमर की मैं बना रहा हूँ उनकी लंबाई थोड़ी कम है और इस तरह की जो tulipsalwar होती है वो सवा दो मीटर या दो मीटर में भी बन जाती है। तो दोस्तों, ये देखिए, इस तरह से कपड़े को मैंने बिछा रखा है, ये कपड़ा डबल है। लेकिन जब भी आपने tulipsalwar की कटिंग करनी है तो कपड़े को आपको इस तरह से रखना है। ये देखिए, यानी कि ये जो बंद वाला भाग है, आप देख सकते हो पूरी तरीके से ये जो बंद है कपड़ा, ये आपको रखना है अपनी तरफ। और इसके बाद आपको इसको कैसे बिछाना है, ये देखिए, आपको यूँ इसको करना, ट्रायंगल बनाना एक। ये देखिए दोस्तों, ये ट्रायंगल मैंने बना लिया है। अब इसके बाद ये जो कपड़ा है एक्स्ट्रा वाला, इस कपड़े को आपको उठाना है और इसके ऊपर इस तरह से रखना है। ये देखें, आपको दोबारा दिखा देता हूँ दोस्तों मैं। ये जो कपड़ा है इसको मैंने इस तरीके से रखा है और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये वाला, इस कपड़े को आपको इसके ऊपर यूँ रखना है। आप देख सकते हो किस तरह से मैंने कपड़े को बिछाया है। कपड़े को बिछाते समय दोस्तों जो विशेष तौर पर जिस चीज़ का ध्यान रखना है आपको, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जो कपड़ा है नीचे वाला आपका, ये जो कपड़ा है ये इस तरह से बिछाना है आपको। मैं दोबारा दिखा देता हूँ। ये, ये देखिए, इसको मैंने कैसे बिछाया है, इसको मैंने इस तरीके से बिछा लिया है। और बिछाते समय जिस चीज़ का आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना है वो ये रखना है कि इस कपड़े को बिल्कुल इसके पास यूँ नहीं लेकर आना, इसको यहाँ से आप लगभग दो इंच की दूरी पर रखें। बाकी आप चाहें दो की जगह तीन इंच भी रख सकते हो, लेकिन दो इंच का जो मार्जिन होता है बिल्कुल ये सफिशिएंट होता है। इस तरीके से आपको इसको बिछाना है। और नीचे आपका जो है ये, ये इस तरह से इसकी चोंच नहीं बननी चाहिए। अगर आप इसको बिल्कुल यूँ पास रख लोगे तो चोंच बनेगी, लेकिन हमने इसको रखना है यहाँ से दो इंच की दूरी पर। और इस तरीके से ये कपड़े को है हमने बिछाना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से जब आप कपड़े को बिछा लेते हो तो उसके बाद अब मैं आपको बताता हूँ इसको, इसकी कटिंग कैसे करनी है और क्या इसका मेज़रमेंट है। दोस्तों, ये जो tulipsalwar है इसकी जो टोटल लंबाई तैयार है वो रखनी है हमें छत्तीस इंच। तो आपको करना क्या है, नीचे से ये देखिए, नीचे से आपको दो इंच छोड़ देना है। जैसे कि ये मैं दो इंच मैंने छोड़ दिया है। ये दो इंच दोस्तों इसलिए छोड़ा जाता है क्योंकि नीचे इसमें थोड़ा ये फोल्ड वगैरह हो जाता है और बिल्कुल इसकी चोंच ना बने, तो इसलिए दो इंच का जो मार्जिन थोड़ा बड़ा ही हम यहाँ से लेकर चलते हैं। तो जब भी आप tulipsalwar की कटिंग करो नीचे से दो इंच छोड़ दें। अब ये जो नीचे से मैंने दो इंच छोड़ा है दोस्तों, इस जगह से छोड़ने के बाद आपको लेनी है लंबाई। tulipsalwar की जो टोटल लंबाई तैयार है दोस्तों वो है छत्तीस। तो छत्तीस इंच आ रहा है हमारा इस जगह पर। लेकिन दोस्तों इसमें दो इंच के ऊपर हम बेल्ट भी लगाएंगे, तो इसलिए दो इंच हम ऐसे कम करके लंबाई लगाएंगे चौंतीस इंच पर। तो ये देखिए चौंतीस इंच कहाँ पर आ रहा है, ये चौंतीस इंच पर आ रहा है। इस तरीके से चौंतीस इंच पर निशान लगाएं और इसी तरीके से इंची टेप को तिरछा रखें ऐसे, और जहाँ पर आपका चौंतीस इंच आ रहा है उस जगह आप इस तरह से निशान लगा लें। ये निशान आपका राउंड में लगेगा। अब ये जो मैंने मार्क करे हैं, इन मार्क को आपस में इस तरह से मिलाएं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस तरह से मैंने बहुत आसानी से ये जो मार्क हैं कर लिए हैं और सिर्फ एक हल्की सी ये कटिंग करनी है और ये कटिंग करते ही आपके tulipsalwar की कटिंग हो जाएगी। देखें कैसे, इसको मैंने राउंड में काट, काट लिया है। अब दोस्तों जनरली जो आसन होता है tulipsalwar का या फिर नॉर्मल सलवार का जो हम आसन रखते हैं वो हम रखते हैं लगभग तेरह इंच चौदह इंच। बाकी आप अपनी सुविधा के अनुसार जितना भी आसन पहनते हो पहन सकते हो। तो इसका जो आसन बनेगा दोस्तों हम रखेंगे तैयार तेरह इंच। तो तेरह इंच का आसन तैयार करने के लिए आपको क्या करना है, ऊपर दो इंच की तो इसमें बेल्ट लग जाएगी, आप दो इंच ऊपर निकाल दें। और तेरह इंच कहाँ पर आ रहा है, तेरह इंच आ रहा है आपका इस जगह पर, तो यहाँ पर आप निशान लगा लें इस तरीके से। और यहाँ से जो है आपको निशान लगाना है डेढ़ इंच पर और इसे सीधा कर लें इस तरीके से। और यहाँ पर आपको करनी है इस तरह से गोलाई में कटिंग। इसको थोड़ा सा साइड में कर लें और इस जगह से ये आपका आसन निकल जाएगा। तो दोस्तों अब मैं आपको इसको हटा के दिखा देता हूँ। ये देखिए इस तरीके से आपको जो है इसका थोड़ा लुक नज़र आ रहा होगा। इसे मैं पूरी तरह से खोल लेता हूँ। अब ये जो बंद वाला भाग था जो हमने अपनी तरफ रखा था इसे भी हम अलग कर लेंगे, यानी कि इसको अलग करेंगे इस तरीके से। तो फ्रेंड्स इस तरह से बहुत आसान तरीके से जो है tulipsalwar हमारी कट चुकी है। अब मैं आपको बताऊंगा कैसे हमने इसकी Stitching करनी है। तो फ्रेंड्स आपको मैं थोड़ा सा लुक दिखाता हूँ। ये देखिए tulipsalwar का ये लुक। आप सोच रहे होगे ये क्या चीज़ है। एक्चुअली दोस्तों दोनों पार्ट्स मैंने अलग अलग जो काटे थे उनको मैंने इस तरीके से सेट कर लिया। ये देखिए जैसे ये था, ये इसका अंदर वाला भाग है, तो आसन से आसन को मैंने मिला लिया है। और इसके बाद मैंने ये जो कपड़ा था इसका, इसको मैंने इस तरह से रखा है। ये देखिए इसी तरीके से दोस्तों ये दूसरे वाले पार्ट को भी मैंने इसमें रख लिया है। अब फ्रेंड्स पहले हम इसकी बेल्ट काट लेते हैं और बेल्ट काटने के बाद हम इसकी करेंगे Stitching. तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो बेल्ट की कटिंग मैंने कर ली है। बेल्ट की जो कटिंग होती है हमेशा हिप्स के अकॉर्डिंग होती है। हिप्स का जो साइज़ है दोस्तों वो है अड़तीस इंच। तो ये देखिए अड़तीस का आधा होता है उन्नीस और इसमें आपको चार इंच एक्स्ट्रा लेना होता है। ये देखिए चार इंच मैंने एक्स्ट्रा ले, यानी कि टोटल जो लिया है मैंने आठ इंच एक्स्ट्रा हो चुका है। ये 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 हो गया उन्नीस और उन्नीस में चार ये जोड़ दिए मैंने, तो चार इधर से चार उधर से टोटल आठ इंच की जो है हम एक्स्ट्रा लेते हैं बेल्ट में। तो ये तो होगी बेल्ट की इसकी टोटल चौड़ाई वो है तेईस इंच। और इसकी जो लंबाई दोस्तों ली है मैंने, ये देखिए टोटल बेल्ट की जो ये वाली लंबाई है ये है पाँच इंच, जिसमें क्या होगा कि दो इंच की तो हमारी बेल्ट कंप्लीट हो जाएगी और आधा आधा इंच इसमें क्या है मार्जिन में चला जाएगा। तो ये बेल्ट जो है हमारी दो इंच कंप्लीट तैयार बन जाएगी। और दो इंच जब उसमें हम जोड़ेंगे तो टोटल जो लंबाई हमारी तैयार बनेगी वो बनेगी छत्तीस इंच। तो दोस्तों सबसे पहले अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे इसकी हमने Stitching करनी है। जैसे कि आपको मैंने दिखाई दिया है, ये देखिए ये है tulipsalwar और इसके जो ये दो पार्ट्स हैं मैंने इस तरह से सेट करके रखे हुए हैं।
अब आपको करना क्या है फ्रेंड्स, ये देखिए सबसे पहले आपको इस वाले पार्ट को उठाना है। ये देखिए ये जो ऊपर वाला पार्ट है, आपको करना कुछ नहीं, आपको यहाँ से स्टार्ट करना है सिलाई को। सिलाई कैसे लगेगी, ये जो सारा का सारा मार्जिन है इसको आप अंदर की तरफ ही फोल्ड करना है आपको। ये देखिए अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए और यहाँ से आपको सिलाई शुरू करनी है। और ये देखिए इस तरीके से, मैं थोड़ा सा खोल के दिखाता हूँ आपको। यहाँ से इसको मैंने पकड़ा था, यहाँ से आपको सिलाई शुरू करनी है और अंदर की तरफ ये मार्जिन फोल्ड करते हुए आपको यहाँ से लाते हुए, फिर यहाँ से लाते हुए इस मार्जिन को आपको यहाँ पर लाकर ख़त्म कर देना है। यानी कि एक छोर से सिलाई की शुरुआत करनी है और दूसरे छोर पर आपको सिलाई की इसको ख़त्म कर देना है। उसके बाद दोस्तों मैं आपको बताऊंगा इसका अगला प्रोसीजर क्या होगा। तो पहले मैं ये सिलाई लगा के आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो दोनों ही जो पार्ट थे अलग-अलग, दोनों में मैंने सिलाई लगा ली है। मैं आपकी जानकारी के लिए बताता हूँ ये सिलाई मैंने कैसे लगाई है। ये देखिए, जैसे कि ये देखिए ये पार्ट था जो एक इसका, जब मैंने इसकी कटिंग करी थी तो उसके बाद फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ से सिलाई की आपको स्टार्टिंग करनी थी, यहाँ से सिलाई स्टार्ट करी मैंने और उधर से घुमाते हुए इस छोर तक मैंने इसमें पूरे में सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाते समय जिस चीज़ का आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ये चीज़ का ध्यान रखें कि ये जो कपड़ा है आपका अंदर की तरफ, यानी कि जिधर की तरफ उल्टा है उस तरफ ये फोल्ड होना है। ये देखिए इधर से ये सीधा कपड़ा है और इसे जब आप इस तरह से करते हो तो ये देखिए ये आपका बहुत आसानी से अंदर चला जाएगा और इस तरीके से ये ऊपर आ जाएगा। दोस्तों ये है इसका दूसरा पार्ट। अब हमने करना क्या है, अब दोस्तों इसमें अच्छा लुक देने के लिए, यानी कि जो tulip salwar होती है, tulip salwar का जो लुक है वो लेस से ही आता है। अब आपको करना क्या है, इस जगह से लेस की स्टार्टिंग करनी है। ये देखिए ये मेरे पास एक लेस है, आप इस तरीके से यहाँ से स्टार्ट करें इस लेस को लगाना और एक सिलाई में आपकी ये लेस आसानी से लग जाएगी। तो दोस्तों लेस आप अपनी चॉइस की कोई भी लगा सकते हो, चाहे सिंगल सिलाई वाली लेस लगा सकते हो या फिर आप चाहो तो उसमें चौड़ी लेस भी लगा सकते हो। ये देखिए ये वाली जो लेस है ये हमारे कस्टमर हमें दे गए हैं और उन्होंने बोला भैया मुझे ये वाली लेस लगानी है। तो लेस आपको इस तरीके से लगानी है, इसको इसके ऊपर रखना है आपको और इसको रखने रखते समय जो इस, जिस चीज़ का विशेष तौर पर ध्यान रखना है, आपको यहाँ से लेस लगानी है। एक सिलाई इधर लग जाएगी और एक सिलाई इधर लग जाएगी और आसानी से दोस्तों ये आपकी जो लेस है इस तरह से लगेगी। लेकिन लेस को लगानी कैसे वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए पहले आप इसको खोल लें इस तरीके से और ये जो लेस है आपकी यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी और इसको यहाँ से लाते हुए लाते हुए दोस्तों आपको इस लेस को यहाँ से जब आप घुमाओगे तो ये लेस आपको पूरी नहीं लगानी, सिर्फ यहाँ से लेकर यहाँ तक आप 12 इंच तक नाप लें। आपको 12 इंच तक ही लेस लगानी है। वो 12 इंच तक क्यों लगानी है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए जब हम इसे इस तरह से रखते हैं तो दोस्तों मैं बात कर रहा था लेस की, क्योंकि एक्चुअली एक हमारे जो एक टांग का ये पार्ट है तो इसमें हमारी जो लेग जाएगी इस तरीके से, तो यहाँ पर तो लेस ऊपर नज़र आएगी, नीचे वाली जो लेस होती है दोस्तों वो हमें पूरी लगाने की इसलिए ज़रूरत नहीं पड़ती। ये देखिए जो मैंने निशान लगाया था वो लगाया मैंने बारह इंच तक, तो उसको पूरा यहाँ तक लगाने का कोई औचित्य ही नहीं है। जब वो आपकी लेस दिखेगी नहीं तो वो फ़ायदा भी नहीं है। तो जनरली दस बारह इंच तक ही आप लेस लगाएँ, आपको बारह इंच तक लेस लगानी है। लेस इस तरह से लग जाएगी। जब यहाँ से लेस को स्टार्ट करूँगा मैं, यहाँ से लगाते हुए लगाते हुए आपको इस तरह से आना है और इस लेस को आपको सिर्फ 12 इंच तक के निशान तक ही लगाना है, ये जो निशान मैंने लगाया हुआ है। तो दोस्तों इसी तरीके से दोनों पार्ट में आपको लेस लगा लेनी है। लेस लगाना बिल्कुल आसान है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो दोनों ही पार्ट में मैंने लेस लगा ली है और आपकी जानकारी के लिए मैं बता देता हूँ कि वो लेस मैंने जो लगाई है अब आपको समझ आ गया होगा आई थिंक, क्योंकि दोस्तों ये देखिए ये जो लेस लगाई थी मैंने, इस लेस को मैंने केवल यहीं तक लगाया था, क्योंकि ये वाला जो पार्ट है ये हमारा ऊपर की तरफ आएगा और नीचे से जब हम सिलाई लगाएंगे तो हमारा जो इसमें पैर डालने के लिए जो जगह बनती है, जो पोंचा बनता है, यहाँ से अब इसकी हम सिलाई लगाएंगे और इस सिलाई को हमने यहाँ तक ख़त्म कर देना है। और नीचे जो ये लेस लग रही है हमारी फिर भी काफ़ी ऊपर तक ये आ रही है। तो दोस्तों पूरी लेस यहाँ तक लगाने के लिए हमें बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती, केवल आप यहीं तक लेस लगाएं। लेकिन दोस्तों अब इसमें जो करना क्या है आपको मैं ये बता देता हूँ कि हमने जो ये सिलाई लगानी है, यानी कि इस लेस को इस पार्ट के साथ अटैच करना है, उससे पहले हमें जोड़ना होगा इसका आसन। और आसन जोड़ना बिल्कुल आसान है। ये देखिए आपने इस तरह से इसको रखना है, ये देखें ये है इसका मेन आसन और ये सीधा वाला हिस्सा है और दूसरा जो पार्ट है ये है इसका ये वाला। बिल्कुल आसान तरीके से दोस्तों इसके आसन में सिलाई लगने वाली है, कुछ भी आपको टेढ़ा काम नहीं करना पड़ेगा, बिल्कुल सीधे तरीके से आसन से आसन को मिला लें और इस तरीके से यहाँ से आप बिल्कुल राउंड में एक सिलाई लगाएं। ये देखिए दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा निशान लगा के दिखा देता हूँ। सिर्फ आधा इंच का मार्जिन रखते हुए इस तरह से राउंड में आपको जो है सिलाई लगानी है और एक सिलाई लगाने के साथ ही आपका जो आसन है ये कंप्लीट हो जाएगा। तो बहुत आसानी से दोस्तों tulip salwar आपकी बन सकती है। आप बस थोड़ा सा इसमें दिमाग यूज़ करेंगे, एक एक चीज़ को बारीकी से समझें और एक ये जो सिलाई है एक सिलाई लगाने के साथ ही इसका आसन तैयार हो जाएगा। ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर मैं आपको बताऊंगा इसका अगला प्रोसीजर क्या है। तो फ्रेंड्स आसन की सिलाई लगाने के बाद अब आपको जहाँ पर भी इसमें गोलाई वाली जगह दिख रही होगी वहाँ पर आपको इस तरह से कट लगाना होगा ताकि आसन को प्रॉपर इसकी जो है शेप मिल सके और बिल्कुल कहीं पर भी कोई खिंचाव ना आए। तो दोस्तों इस तरीके से जब आप आसन की सिलाई लगा लेते हो तो आप इसका लुक देखें, इस तरह से इसका जो है लुक आ जाता है। और अब आपको मैं बताता हूँ इसका जो अगला प्रोसीजर क्या है। आपको इस तरह से नीचे से इसको करना है बराबर और ये देखिए कहाँ पर ये सेट बैठता है इस तरीके से। ये तो है हमारा अंदर वाला भाग और ये है जो है ये ऊपर वाला जो है लेस, ये इस तरीके से आ जाएगी, ये देखें। और फ्रेंड्स इस तरीके से जब आप इसको सेट कर लेते हो तो सेट करने के बाद ये जो आपको मेन जो सिलाई दिख रही है आसन वाली, इस आसन वाली सिलाई से आप इसको लेस को इस तरीके से रखें और इसके साथ इसको सेट करते हुए नीचे तक लेकर जाएं और आपको चौक की मदद से यहाँ पर एक निशान लगाना होता है और वो उस निशान के अकॉर्डिंग ही फ्रेंड्स आपको जो है इस लेस को अटैच करना है। उसके लिए क्या करना है, आपको पहले इसको तरीके से आप रख लें।
तो दोस्तों ये जो सेंटर वाली जो सिलाई होती है, इस सेंटर वाले सिलाई से अब आपको जो ये लेस जो रखनी है, आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कितनी भी रख सकते हो। मान आप चाहो तो दो इंच भी रख सकते हो, जैसे कि ये मैंने निशान लगाया था। आप चाहो तो इसको थोड़ा सा बढ़ा कर भी रख सकते हो, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर थोड़ा सा आप इसको यूँ बढ़ा कर रखते हो तो क्या है कि आपका थोड़ा घेरा ज़्यादा बन जाएगा और आपकी प्लेट्स ज़्यादा बन जाएगी। अगर इसे आप थोड़ा पास रखोगे तो आपका थोड़ा घेरा भी कम बनेगा। तो दोस्तों इसको थोड़ा सा आप बढ़ा सकते हो, कोई इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे कि इसको ये सेंटर वाली जगह है, यहाँ से इसकी जो दूरी है वो लगभग तीन इंच है। तो तीन इंच पर दोस्तों मैं यहाँ पर निशान लगा रहा हूँ चौक से, ये देखिए। और नीचे इसको इस हिसाब से सेट कर लें ताकि आपका जो निशान है बिल्कुल सीधा आए। और इसी तरीके से आप तीन इंच का जो निशान है आपको इधर लगाना है। तो दोस्तों ये देखिए तीन इंच की दूरी और यहाँ से आपको इस तरह से निशान लगाना है। और ये निशान आपको बिल्कुल इसके बराबर ही रखना है जितनी दूरी आपको यहाँ से रखी है। अब फ्रेंड्स जो मेन चीज़ है वो होती है नीचे आपने जो पोंचे का पैर डालने के लिए जो जगह छोड़नी है वो कितनी छोड़नी है। नीचे से आप इसमें लगभग ये देखिए ये जो कॉर्नर वाली जगह है यहाँ से आप नौ इंच तक ही निशान लगाएं। आप चाहो तो थोड़ा नौ से बड़ा भी कर सकते हो, नौ, साढ़े नौ, दस इंच। ये मैं नौ इंच पर निशान लगा रहा हूँ ताकि पैर जो है आराम से इसमें आ सके। तो ये देखिए नौ इंच तक आपको जो है ये निशान लगाना है। अब फ्रेंड्स सिलाई कैसे लगानी है वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए ये जो निशान है इस निशान से आपको पकड़ना है लेस को। आप चाहे ऊपर से पकड़ सकते हो या फिर नीचे से। यहाँ से आप चाहो तो नीचे से भी सिलाई शुरू कर सकते हो। यहाँ से सिलाई आपको शुरू करनी है। वैसे बेस्ट तो यही रहेगा, सिलाई आप हमेशा ऊपर से लगाएं। तो ऊपर से यहाँ से सिलाई पकड़ें और इस निशान के साथ साथ आपको जो लेस को अटैच करते हुए जाना है। ये देखिए ये सिलाई मैं आपको लगा के दिखाता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स सिलाई लगाते समय जो विशेष तौर पर ध्यान रखना है आपको, सिलाई का नीचे ध्यान रखना, नीचे से कोई कपड़ा इसमें एक्स्ट्रा ना आ जाए। इस तरीके से आपको सिलाई लगानी है। tulipsalwar में दोस्तों ये जो सिलाई है जो मैं लगा रहा हूँ ये सिलाई होती है मेन सिलाई। ये सिलाई आपको बहुत सावधानीपूर्वक लगानी होती है और चौक का निशान बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसमें फिर अगर आप चौक का निशान नहीं लगाओगे तो आपकी जो है सिलाई टेढ़ी भी हो सकती है, इसलिए मैंने चौक का निशान इसमें लगाया था। अब जो सिलाई लगानी दोस्तों, ये जो मैंने निशान लगाया था इस निशान तक ही आपको जो है सिलाई लगानी है, उसके बाद आपको सिलाई ख़त्म कर लेनी है। इसमें देखिए दोस्तों आराम से पैर चला जाएगा। अब यहाँ से मैं इसको धागे को काट लेता हूँ और आपको उसका मैं थोड़ा लुक दिखाता हूँ कैसे सिलाई लगने के बाद इसमें आराम से आपका जो है पैर चला जाएगा। तो दोस्तों ये देखिए एक जो है एक पर, एक तरफ का जो पल्ला है वो तैयार हो चुका है। अब सेम इसी तरीके से आपको दूसरा वाला जो पार्ट है उसमें भी सिलाई लगा लेनी है।
तो फ्रेंड्स, लेस लगाने के बाद आप इसका लुक देख सकते हो, हमारी लगभग आधी से ज़्यादा सलवार है कंप्लीट हो चुके हैं। इसको tulip salwar बोला जाता है। अब दोस्तों क्या करना है, जब आप लेस लगा लेते हो तो अब आप देखिए ये वाला जो एक्स्ट्रा कपड़ा आपको दिख रहा होगा, अब ये एक्स्ट्रा कपड़ा हमें बीच में प्रॉब्लम ना करे, इसके लिए आपको एक सिलाई लगानी होगी इस कपड़े के साथ, ऊपर वाले के साथ। ऊपर वाले कपड़े के साथ इसको अटैच करके सिलाई लगा दें ताकि बेल्ट लगाने में हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। इसी तरीके से ये देखिए इधर भी एक्स्ट्रा कपड़ा है ये वाला, इसको आपने इसके साथ अटैच करना है। इसको सिलाई लगाने के बाद दोस्तों आपको जो नेक्स्ट प्रोसीजर है जो उसका मैं वो बताता हूँ क्या है। आप देख सकते हो ये बेल्ट मेरे पास बेल्ट है और बेल्ट के दो ये टुकड़े थे, दोनों में को पहले मैंने एक साथ अटैच कर लिया, जोड़ लिया है। इधर भी सिलाई लगा ली है मैंने और एक तरफ सिलाई लगाने के बाद इसमें मैंने इस तरह से सिलाई लगाई है, जैसे कि ये देखिए पहले मैंने सीधी सिलाई लगाई थी, उसके बाद इसको मैंने कपड़े को दोनों तरफ मार्जिन करते हुए सिलाई लगा ली थी। यानी कि ये वाला जो पार्ट होगा हमारा बेल्ट का, ये इस तरीके से आएगा, इस तरीके से। तो इसको थोड़ा सा बाद में हम खोल लेंगे नाड़ा डालने के लिए। तो फ्रेंड्स जब इस तरह से आप बेल्ट बना लेते हो, बेल्ट बनाना बिल्कुल आसान है, इसमें कोई टेढ़ा काम नहीं है। ये देखिए ये सेंटर से सेंटर आपको मिलाना है और ये देखिए आपको इधर एक कट लगाना होगा और एक कट आपको इधर लगाना होगा। इसी तरीके से इसके दोनों आसन वाले पॉइंट आपस में मिला लें और यहाँ पर आप सेंटर में एक कट लगा लें और एक कट आप इधर लगा लें। तो दोस्तों बेल्ट कैसे लगेगी, पहले ये सिलाई लगाएंगे हम, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसमें बेल्ट कैसे लगानी है। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको बताता हूँ इसमें बेल्ट कैसे लगेगी। ये देखिए ये इसका जो सेंटर पॉइंट है और इसमें इधर भी आपको कट लगाना है, इधर भी कट लगाना है, वो कट हमने ऑलरेडी लगा ही लिया है। अब आपको करना क्या है, इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये वाला जो हिस्सा है जिसमें मैंने सिलाई लगाई है ये इसका आगे की तरफ आए, उसके लिए आपको इसको यूँ उल्टा कर लेना है। ये देखिए उल्टा कर लिया मैंने। अब करना क्या है आपको, ये देखिए इस आसन वाली जगह को इस सिलाई को इस सिलाई से मिलाना है और आपको यहाँ से सिलाई शुरू करनी है। और सिलाई शुरू करते समय जो आपको प्लेटें डालनी है दोस्तों, उस चीज़ का याद रखना है आपको। जब आप यहाँ से सिलाई शुरू करोगे तो प्लेट आपको इस जगह से डालनी शुरू करनी है, यानी कि जो लेस लगाई हमने लेस से थोड़ी सी दूरी से, लगभग एक इंच की दूरी पर। वो प्लेट लगानी कैसे, ये देखिए आप इस तरीके से इस हिस्से को उठाएं और इस तरीके से प्लेट डालें। और ये प्लेट आपको तब तक डालनी है जब तक आपका ये वाला कट है, जो ये वाला कट आपका इस कट से ना मिल जाए। जो इसमें मैंने बेल्ट में साइड में कट लगाया था वो कट मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से ये सेंटर है इसका और इस सेंटर में दोस्तों ये है कट इसका। एक कट इधर लगाया मैंने और एक कट मैंने इधर लगा दिया। तो आपकी जानकारी के लिए दोबारा बताता हूँ, यहाँ से इसको स्टार्ट करना है और ये प्लेटें आपको तब तक डालनी है जब तक ये वाला कट इस साइड वाले कट से ना मिल जाए इस तरीके से। तो दोस्तों ये प्रैक्टिकली मैं आपको मशीन पे ही बताता हूँ कैसे इसमें प्लेट्स लगेंगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए सिलाई कैसे लगेगी।
अब जो प्लेट्स मैंने डालनी है दोस्तों, ये जो निशान लगाया मैंने लेस का, यहाँ से मैं प्लेट डालनी शुरू कर रहा हूँ, ये देखिए। और प्लेट की जो दूरी है बस लगभग आपको रखनी है सवा इंच या एक इंच के मार्जिन के अंदर। ये कट है जो इस कट से मिलना चाहिए। देखते हैं कितनी प्लेट इसके अंदर आ सकती हैं। प्लेटों का जो डिस्टेंस है बिल्कुल बराबर बराबर हो। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो कट है, इस कट के साथ इसको मैंने मिलाना है और इस तरीके से ये देखिए एक दो तीन चार, चार प्लेट इसमें आसानी से आ गई। अब इसी क्रम को आपको जारी रखना है और जितना ये कट से इसकी दूरी है प्लेट की, उतनी ही दूरी पर आपको अब इधर से प्लेट्स लगानी है। ये जो प्लेट्स मैंने दोस्तों लगाई थी उस तरफ था, आसन की तरफ इनका मुंह करना था, लेकिन अब जो प्लेट मैं लगाऊंगा उनका जो मुंह आपको करना है वो इस तरफ करना है, आसन की तरफ। ये है इसका कट और इस कट से ये प्लेट की दूरी लगभग दो इंच है, तो यहाँ पे दो इंच पे निशान लगा लें। अब जो प्लेट आपको डालनी है उनका मुंह आपको इस तरफ करना होगा। चार प्लेट मैंने उस तरफ डाली थी और चार प्लेट ही आपको इस तरफ इसमें डालनी होंगी। तो फ्रेंड्स अब इधर से कैसे मैं आपको मिलान करना है, ये देखिए, ये है, ये है इसकी आसन की सिलाई और इधर है ये वाला जॉइंट। ये दोनों जॉइंट आपस में मिल जाएंगे और आपकी जो है ये प्लेट इस तरीके से लग जाएगी। ये देखिए दोस्तों, वही आपको यहाँ पर जो है प्लेट का जो दायरा है वही रखना है और ये आसन वाली जगह मिलाएं आपस में और यहाँ पर आपको ये प्लेट यहीं यहीं ख़त्म कर देनी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप देख सकते हो, ये प्लेट इधर से मैंने शुरू करी थी, चार प्लेट उधर डाल दी, चार प्लेट मैंने इधर डाल दी, आसन वाली जगह मिला ली आपस में। अब आपको इस क्रम को जारी रखना है और इस तरीके से पूरी की पूरी ये बेल्ट आपकी आसानी से लग जाएगी। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो, ये जो बेल्ट है, इस बेल्ट मैंने इसमें अटैच कर ली है बहुत आसान तरीके से। इसमें मैंने प्लेट्स भी आपको बता दी कैसे लगाई जाती है। ये इसका आसन वाला सेंटर पॉइंट है और जब आपने प्लेट्स लगानी होती हैं तो जहाँ से भी आप लेस लगाते हो, लेस से लगभग एक इंच की दूरी पर आपको प्लेट्स लगानी होती हैं। ये देखिए, इन प्लेटों का प्लेट है जो, इन प्लेट्स का मुँह रखना है आपको अंदर की तरफ यानी कि आसन की तरफ, और ये जो है इसका पीछे वाला पार्ट है, इनका भी जो आपको मुँह रखना है वो आसन की तरफ ही रखना है। और दोस्तों इस तरीके से चार प्लेट्स मैंने आगे लगाई हैं, चार प्लेट्स पीछे लगाई हैं, यानी टोटल चार चार प्लेट्स आगे हैं और चार चार प्लेट्स पीछे हैं। अब इसमें लास्ट जो सिलाई रह गई वो कैसे लगानी है आपको, ये देखिए, आपने इसको इस तरह से पकड़ना है और ये सिलाई आपको इस तरह से लगानी है। और बहुत आसान तरीके से दोस्तों जब आप इसको पकड़ के इस तरह से सिलाई लगाओगे तो ये देखिए, ये सारा का सारा मार्जिन आपका अंदर चला जाएगा और जो सिलाई होगी आपकी ये सारा मार्जिन अंदर जाए चला जाएगा, तो आप आसानी से इसमें सिलाई लगा सकते हो इस तरीके से। और दोस्तों ये सिलाई लगाने के बाद आप चाहें तो इसके अंदर लास्टिक डाल सकते हैं या फिर चाहें तो आप इसमें नाड़ा भी डाल सकते हैं, क्योंकि सिलाई लगाने के बाद हमने ये जो सिलाई है अंदर वाली, इस सिलाई को खोल लेना है। मैं आपको थोड़ा सा खोल के दिखा देता हूँ कैसे सिलाई खुलेगी। ये देखिए, ये जो सिलाई होती है इसे आप इस तरीके से खोलें।
एक टाँका खोलेंगे तो ये देखिए पूरा का पूरा जो है ये ये आपका खुल जाएगा और आसानी से इसके अंदर आप नाड़ा या फिर लास्टिक डाल सकते हो। तो दोस्तों ये सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ और उसके बाद आपका जो है ये सलवार कंप्लीट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अब आप देखिए इस तरह से इसमें मैंने सिलाई लगा ली है और फिनिशिंग के साथ कंप्लीट हो चुकी है हमारी tulipsalwar. तो दोस्तों बहुत आसान तरीका है, मैंने आपको tulipsalwar बनाने का बताया है। अब इसमें सिर्फ इंटरलॉक और प्रेस रह गई। इंटरलॉक प्रेस करने के बाद दोस्तों ये जो है tulipsalwar हमारी बिल्कुल कंप्लीट है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि tulipsalwar कैसे बनाई जाती है। यह है इसका पीछे का भाग। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.